हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे मैथ का सोल्यूशन जो भी रिसेंटली एग्जाम हुआ था सैनिक स्कूल का 9th के एडमिशन के लिए। इस फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसका फर्स्ट का आंसर हो जाना चाहिए आपका फर्स्ट, सेकंड का आपका आंसर होगा थर्ड। आगे करें क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड, थर्ड का होगा answer second. Next is question number fourth, fourth का आंसर हो जाना चाहिए आपका third. Question number fifth, question number fifth का आंसर होगा आपका fourth. Next is question number आपका सिक्स, सिक्स का आपका आंसर हो जाना चाहिए सेकंड। अगर क्वेश्चन सेवन है तो इसका भी आंसर सेकंड होगा। क्वेश्चन नंबर एट है तो इसका आंसर आपका फोर्थ होगा, a circular prism. Next is question number nine, nine का आपका आंसर होगा सेकंड। टेन की बात करें हम तो इसका आंसर हो जाएगा four. Next is question number eleven, eleven की बात करें इसका आंसर होगा थर्ड। ट्वेल्व की बात करें तो इसका आंसर भी थर्ड होगा। थर्टीन की बात करें इसका आंसर फर्स्ट होगा। फोर्टीन की बात करें इसमें सेकंड आंसर होगा। और फिफ्टीन की बात करें तो इसमें आंसर सेकंड होगा। नेक्स्ट आपका मूव करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इसमें भी सेकंड होगा। सेवनटीन की बात करें इसमें सेकंड, एटीन की बात करें इसमें थ्री, नाइनटीन की बात करें इसमें फोर्थ। आगे है आपका क्वेश्चन ट्वेंटी, तो इसमें होगा फर्स्ट। ट्वेंटी वन में आपका आंसर होगा थर्ड, ट्वेंटी टू में फर्स्ट, ट्वेंटी थ्री में थर्ड, ट्वेंटी फोर में आपका फोर्थ, ट्वेंटी फाइव में आपका फर्स्ट होगा, फोर्थ नहीं। ट्वेंटी सिक्स में आपका आंसर होगा फोर्थ। ट्वेंटी सेवन की बात करें इसमें फर्स्ट होगा। ट्वेंटी एट की बात करें इसमें भी सेकंड होगा। Next is twenty nine, twenty nine की बात करें इसमें आपका आंसर सेकंड होगा। थर्टी की बात करें इसमें भी सेकंड। थर्टी वन की बात करें इसमें फोर्थ, थर्टी वन में फोर्थ होगा। नेक्स्ट इज थर्टी टू, इसमें फोर्थ होगा आपका। थर्टी थ्री में इसमें थर्ड, Next is question thirty four question, इसमें फोर्थ होगा। थर्टी फाइव की बात करें, इसमें भी फोर्थ होगा। Next is question number thirty six, इसमें सेकंड आंसर होगा आपका। थर्टी सेवन में सेकंड। थर्टी एट की बात करें, इसमें होगा आपका थर्ड। और थर्टी नाइन की बात करें, थर्टी नाइन में आपका फोर्थ होगा। फोर्टी की बात करें तो फर्स्ट होगा। फोर्टी वन की बात करें, इसमें फोर्थ आंसर होगा आपका। नेक्स्ट इज फोर्टी टू, तो इसमें सेकंड आंसर होगा। फोर्टी थ्री में first. Next is forty four, तो इसमें थोड़ा डाउट है इस क्वेश्चन में। आगे फोर्टी फाइव की बात करें फर्स्ट, फोर्टी सेवन की बात करें, फोर्टी सिक्स की बात करें सॉरी, तो इसमें सेकंड। और फोर्टी सेवन की बात करें तो फोर्टी सेवन, तो इसमें आएगा फर्स्ट। फोर्टी एट की बात करें तो फर्स्ट, फोर्टी नाइन की बात करें इसमें भी, इसमें भी फर्स्ट आएगा। और लास्टली फिफ्टी में बात करें तो आपका आंसर होना चाहिए फिफ्टी का सेकंड। तो ये था मैथ का सोल्यूशन। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ अपना शो स्कोर ज़रूर शेयर करें कितना किसका स्कोर बना है सैनिक स्कूल के एग्ज़ाम में। Thank you.